elevator या लिफ्ट का मॉडल बनाना। elevator या लिफ्ट द्वारा आमतौर पर लोग बहुमंजिली इमारतों में ऊपर जाते हैं और नीचे आते हैं। लिफ्ट एक चरखी या विंड लॉस द्वारा ऊपर चढ़ती है। इस चरखी को विद्युत मोटर द्वारा घुमाया जाता है। लिफ्ट एक सीधे रास्ते पर चढ़ या उतर सकती है। एक लटका हुआ भार लिफ्ट के भार को संतुलित रखता है ताकि लिफ्ट आसानी से ऊपर चढ़ सके। मोटर चरखी को दोनों दिशाओं में घुमा सकती है। ये चरखी पर रस्सी को लपेटकर लिफ्ट को ऊपर चढ़ा सकती है और चरखी पर से रस्सी को खोलकर लिफ्ट को नीचे भी भेज सकती है। बिजली के तार लिफ्ट से मोटर में जुड़े हुए होते हैं। लिफ्ट में खड़ा व्यक्ति विभिन्न स्विचों को दबाकर लिफ्ट ऊपर या नीचे ले जा सकता है या लिफ्ट को रोक भी सकता है। नीचे दिए गए तरीके से आप भी लिफ्ट का एक मॉडल तैयार कर सकते हैं। आवश्यक सामग्री 24 इंची बटा 12 इंची की एक प्लाईबोर्ड शीट, सूती धागे की छह खाली रीलें, छह कीलें, गत्ते का एक डिब्बा, डोरी, एक हल्का सा वज़न, खिलौने वाला एक गुड्डा और एक गुड़िया। कीलों की सहायता से इन्हें लकड़ी के बोर्ड पर लगाएँ। गत्ते का एक डिब्बा, जैसे जूते का डिब्बा, बिना ढक्कन के लें। डिब्बे को खड़ा करें और इसके तले में एक डोरी बांधें। डिब्बे के तले में बंधी डोरी को रील नंबर कीलों की सहायता से इन्हें लकड़ी के बोर्ड पर लगाएँ।
गत्ते का एक डिब्बा, जैसे जूते का डिब्बा, बिना ढक्कन के लें। डिब्बे को खड़ा करें और इसके तले में एक डोरी बांधें। डिब्बे के तले में बंधी डोरी को रील नंबर चार, तीन, दो और एक पर से गुजारें। डिब्बे के ऊपर बंधी दूसरी डोरी को रील नंबर पाँच और छह पर गुजारें। इसके दूसरे सिरे पर लगभग 100 ग्राम का कोई वज़न लटका दें। ये वज़न लिफ्ट के भार का संतुलन बनाए रखेगा। इस डिब्बे या लिफ्ट में यात्री के रूप में एक गुड्डा और गुड़िया रख दें। विंड लॉस यानी रील नंबर दो को अपनी उंगली से घुमाएँ। लिफ्ट ऊपर नीचे होने लगेगी।